कैसे हो आप लो मैं सोनी अपने चानल में आप सभी का स्वागत करती हूँ मैं बड़ो को प्रेडाम करती हूँ बताओ कैसे हो आप लो आज डेट है 26 तारीक और 26 फरवरी और दिन है शनिवार और टाइमिंग हो रही है इस टाइमिंग ग्यारफ और आप लोको अभी वीडियो अपलोड करके आज थोड़ा लेट हो गया मुझे वीडियो अपलोड करके डालना है तो यह वीडियो अभी जाएगी थोड़ी देर एक रिटेप आज आईए तो मेरी वीडियो ज़रूर देखेगा आप लो मैं इस वीडियो में बहुत अच्छी से एक रेस्पी मैंने शू है और अच्छी सबस्क्राइबर है दुए बेटाएजो है और यह एक पेस्ट आएगी और हाग मेरी एक सबस्क्राइबर है झाला जैस्वाल तो आज उनका और उनकी बेटी नंदिनी का बड़े है तो हैपी बड़े निशा और हैपी बड़े नंदिनी बेटा कैसे हूँ आप लो मेरे यूटूब फैमिली की तरब से मेरी तरब से घर संसार और रौंडर की तरब से आप सबको दोनों मा बेटी को ठेर सारी शूप काम नाए और नन्दनी बेटा आपको जीवन में आगे बढ़ो और बढ़ो का आश्रवाद आपके उपर बना रहे है और लाइप में आप में आश्रवाद दोंगी आपको तो चलिए ये रेस्पी सूट करी और आप लोग बताएगा की रेस्पी कैसी है तो चलिए मैं आप लोग तो दिखाती हूँ ये रेस्पी और आज मेरे बड़े पापा जो एक्स्तार हुए थे आप लोग साथ ने शेयर किया था तो आज उनकी तेड़ भी है तो भगवाद से दुआ करिए उनकी आपने खुशानती मिले चलिए ये रेस्पी आप लोग दिखे बबाई देखिए ये रेस्पी है तो मैंने देखिए टमाटर दो तीन ले लिया है पीस कर पेस्टे बना कर और यही है दकर्ड यानि दही और प्याज को मैंने बहुत बारिकी चौप किया है अद्रक लेसुन का ऐसे दरदरा कूट लिया है कटोरी में है एक कटोरी भर कर मैथी और ये कुछ खड़े मसाले ये रिखिए मैंने सौफ लिया है आधा चम्माट जेरा है आधा चम्माट दो तीज पत्ते हैं लॉंग है काली मिर्स मैं नहीं ली हूँ आपके छोट आप ले सकती है मसाले हैं और मैंने मटर लिया है मटर को मैंने हलका सा बॉयल कर लिया है फ्रेश मटर था हलका सा मैंने बॉयल किया है चड़ा लिया है मैं बड़ेवाले जो चम्मछ होती है इसे इंट पे Q3 ऑफ जोढ़ेंगे जीरा संफ और जीडा पहले तो फीन एक आफाई ठोड़ी मोठी है तो इसकी वज़े से थोड़ा सा कि देज पत्ता के साम गरम की तो फिर मैंने जीरा आप इसमें और भी ख़ड़ी मसाले में पसंद्क करते हैं लोग इसलिए बहुत कम लिया है만 जीरा और प्रकृत है तो यह सुन मेरा बहुत बारी की था, तो खोई कोई के चिल के रह गया है, तो इसके लिए ऐसे खलवट्टी में मैंने कुटा है और फिर उसके बाद देखेए, अब आगे इसमें डालेंगे प्याज, देखे मैंने प्याज भी डाल दिया है, प्याज को मैने बहुत चॉप कि बहुत बारिक चॉप किया है क्योंकि इसमें जो प्याज वगेरा रहता है खड़ा नहीं रहना चाहिए इसलिए मैंने टमाटर को भी टेस्टी बनाया है और देखिए इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे तो जल्दी से प्याज रोष्ट हो जाता है देखिए इसमें मैंने पावडर बारिक बडाल देखिए नमक डालने के बाद आप डालोगे सुक्षे मैसाल तो एक चमछ में डाले है हल्दी पॉडर का थोड़ा हुआ धृ कि थोड़ा व्यास ठीश घट से तो क्लरई हो जाता है यहाज तो दो चमच मैंने धनिया जीरा पौडर डाला है और दो चमच के करीब में मैंने गरम मसाला डाला है अब इसको अच्छे सी भून लेंगे और ये रेस्पी आप सभी से में रिक्वेस्ट कर रहे हैं एक बार बनाईगा आप लो जरूर आप लो को बहुत पसंद आएगा और गढ़ा कढ़ा देखें मैंने टमाटर का डाला पेस्ट यह मेरे तीन टमाटर हैं मेडियम साइज के हैं तो फिर मैंने यह भी भून लेंगे और यह आप इतना ध्यान रखेगा कि आपने नमक भी पहले डाला है तो बाद में थोड़ा ही डालेंगे और थोड़ा पणि डाल दूंगी कि अब क्योंकि जलने लगेगा ना मसाला तो इसके लिए अब थोड़ा सब्वन लेंगे एंग बुणने के बाद अमसमें डालेंगे मेथी मेथी पूरी भर ली थी यह नहीं चोटा बहुत था कटोरी ना बाडा कटोरा था मेडियम साइज वाला कटोरा था एक कटोरा मैंने मेथी लिया मेथी को अच्छे से मासाले में कॉटकर लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक प्षाखो स्क्राइब करने काबा चोटी। अब इसमें ूअ डालेंगे मटर, मैंने अट्र 1 माइनी हलक कर लिया था तो ध्राइब में बाइब की स्क्राइब मेति भी जल्दी पकती और कुछ प्रकमी लायक था ही नहीं इसके लिए सबजी जल्दी बने तो इसके पहले ही से मैंने मटर को बोइल कर लिया था और फिर इसको ठोड़ा ढग दें जब अजये, अच्छे से मिल जाए तो अपना ठोड़ा पका लेंगे, थोड़ी दीर फिर दिखने में कितना मस लग रहा है pars frontline take it जब मेवाइस उभर करें तो देखकर मुझे मजा रहा है बहुत अच्छा लग रहा था तेश्ट भी बहुत अच्छा था और इसके साथ आप नान रखिए पराठा रखिए तो ज्यादा अच्छा लगेगा रोटी के पिछा पराठा रखिए तो ज्यादा अच्छा लगेगा और देखिए थोड़ा सा मैंने नमक डाला है क्योंकि पहले भी नमक डाला था थोड़ा सब करने के लिए नमक को तीखे को सब करने के लिए और यह मेरा अवरेश्ट का तीखा मसाल है मैं लाल मिर्ची पॉडर में हमेशा यूज नहीं करती हूँ कभी कभी करती हूँ इसलिए में नहीं रखती हैं क्योंकि मेरे गरम मसाले भी याली रखते हैं कभी दोगे से उसमें भी मर्ची रहती है। अभग में मेरा गरम मासाला इसनों प्रोंगे यह खरे THIS उसमें YouTube आपटेसमें करोंगी इसमें यह साल में, इसमी भाण 2 जो यह तो When the Yasme बहुत अच्छा लगता है कितने लो मलाई डालते हैं तो इसको मतर मेथी मलाई बोलते हैं तो आप लो एक बार दही कितने लो टोंड मिल्क लेते हैं तो दही नहीं हो पाते चाहे बाहर सखरिद कर लेकर आओ तो इसके लिए मलाईना होते हो तो अगर घर में दही है तो डालकर आप बना लिजी थोड़ा सा और सुखा करेंगे इसको देखिए हमारी सबजी रेडी है और आप लोग बताएगा खाकर की कैसा लगा और डेट सारा इसमें डालेंगे हरी धनिया की पत्ती डालेंगे और टेश्ट देखिए बहुत मसता आ रहा है अगर मेरा वीडियो आप लोग को अच्छा लगे तो प्लीज मेरे एक वीडियो के लिए लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजीगा क्योंकि वीडियो बनाने में तो बहुत मेहनत तो होती है ना कैमरा सेट करो ये करो करो तो इसके लिए तो एक मेहनत के लिए क्लाइक तो बनता है ना आप और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेगा देखिए रहा है